तो आज हम देख रहे हैं इन्पूट डिवाइसिस लास्ट क्लास में आपका क्या हुआ वही क्यों रिस्पॉंड नहीं कर रहे हूँ वेट फो रिस्पॉंड ठीक है चली वेट कर लेता है ऊजब लास्ट आपका वर्चल मेंबरी था वर्चल मेंबरी यानि कंपिटर में बाइड डिपॉल्ट राइम साइस के साथ प्लस हो जाती है यानि कि जो डाइग्राम यानि कि हमने यहां से स्टार्ट किया था यहां से स्टार्ट करने के बाद हमने का था कि इसके तीन पार्ट है इनपुट और आउट पूट इनपुट हमने जो पड़ा अब तक सीपुट इसके बाद हमने जो रहा है इसके बाद जो है यहां तक यह पॉर्चन जो पूरा कम्प्लिट कर लिया आगे आते हैं प्राइमेरी और सेकंडरी मेमरी जो कि इसके अधर पार् सब्सक्राइब का नेले में प्राइमरी और सेकंड आते हैं धायल सेंट연 काह fallे जहा है कि हमारा जो पॉर्शनola मैंगनेटिक ओप्रिकण और में कर्फ चक तो इसमाना से अधरफॉपी पढ़ हमने हाडब गीविरी धाग पार्ली 25 यहां तक आपका पूर्शन यह ऊपूरा CPU जो है खतम हो चुका है, अब आज हम बात कर रहेंगे, अब next वो है आपकी input devices, ठीक है, एक question जो input devices में आपको बहुत generally देखा जाता है, बहुत generally मिल जाता है, आपको यह मतलब exam के प्रोस्पेक्टर से गर देखें, तो यह बहुत basic question है, जो आज कल थोड़ा सा upper level का होगे, इस यह simple question भी आपको पूछा गया है, प्रिविएस अगर की question देखेंगे, तो आपको मिल जाएगा, data क्या है? raw facts and figures, यह आपका data है, इसमें क्या आता है, इसमें वे सारे अव्यवस्थित पाकड़ है, जैसे कि मैंने आपको दे दिये, कि 1 भी दे दिया, मैंने आपको, 8 भी दे दिया, 209 भी दे दिया, और उसके बाद मैं बीच में ABCD भी दे दे रहा हूँ आपको, है ना, किसी व्यक् जगे का नाम बता दिया, कोई currency बता दिया, अब यह सब है तो ठीक है, यानि कि इसमें आपने ये भी दे दिया, ये दे दिया, ये कह दिया, आपने ये कह दिया, आपने कह दिया UK, आप बता दे रहो sir, इसमें image भी है, तो ये है क्या है, ये सारे आकड़े हैं, यानि कि data है पर बार उडर में इसका कोई मतलब नहीं निकल रहा यहां पर एक से क्या मतलब है था पांस क्या मतलब एक से मतलब क्या है आण तो यह आपका data हो गया जिसे हम क्या कहते हैं कि अब यह वस्थीत आकड़े जो अदूरे हैं जिनका कोई अर्थ नहीं होता है कीटा कहला है है अब इनका कोई लेना देना कुछ भी नहीं olduğunu है सिर्फ यह दीटा कहला रहें तो यह बात तो हमने कर ली डीटा की एक नरे यहartenण तो यह बात कर लिए दीटा की तो सर् आपने बता दिये डीटा का मतलबрист किया है हमने का ठीक है बलकुल बता दिया तो इसके आगे क्या बताऊगो चलिए देख लेते हैं इसके आगे क्या बताएंगे यहाँ पर जो वर्थ है वो वर्थेबल आपकी है कि आप एक एक चीज़ों को देखें समझें और पढ़ें यहाँ बात कर लिए हमने डेटा की और क्या है इंफोर्मेशन देटा जो की जो की अव्यवस्थित अव्यवस्थित आकड़े हैं उन्हें प्रोसेस करके एक अर्थपूर्ण वस्तु का निर्मान के इंफोर्मेशन कहलाती है कैसे हैं इन्फोर्मेशन क्या है इसमें चलिए देख लेते हैं देखे हमने कहां कि डेटा जो है वो बिल्कुल बिखरा हुआ आकड़ा है कुछ भी नहीं इसमें अगर सेदान से देखे तो आब वन का मतलब क्या है, फाइव का मतलब क्या है, एबी का मतलब क्या है, एक मतलब क्या है, यूके का मतलब क्या है, इनिच का मतलब यह है, कुछ भी नहीं बता, ठीक है, चलिए, ये बात हमने देखी, अब यहां अगर हम बात करने है कि इसके बात करने है कि अब ये बड़ा रही रहता है इसको थोड़ा सा इसली और वहां सारी चीजे ऊपर नीचे हो गई चलिए आगे देख लेते हैं कोई बात नहीं तो हमने बात की वन की यहां फाइक था यहां आपने फिर क्या लिया है यहां आपने इसली लिया है यू के लिया है और एक कोई भी इमेज अब यह जो है वो तो डेटा है पर इसका अर्थ पूर्ण इंफोर्मेशन क्या बनेगी इंफोर्मेशन आप इससे कुछ भी बना सकते हैं जैसे जैसे कि आपने बना ली इसका एक एड्रेस क्या एड्रेस है एड्रेस है आपका फर्स किजिए वन फाइफ एसक्शन अब ब्लॉक और इसमें आपने गर का यहां पर इमेज दी तो क्या यह एड्रेस बना एक तरह का एड्रेस बन पाया ना एड्रेस बनने की हिसाब से हमने क्या कहा हमने कहा कि जो रॉड डेटा था इस डेटा का एक इनफोर्मेशन बना इनफोर्मेशन उसका एक मतलब है जो हमारे लिए काम का है तो इसी तरह आपने जब डेटा आपको बिखरे माइनों में दिया जाता है computer में data जो है बिखरे मायनों में दिया जाता है और उससे आप एक particular information यानि कि एक व्यवस्ति चीज़े बना सकते हैं तब आपकी काम की है अब बहुत सार डेटा फीड करते हैं जब result बना जाता है बहुत सार डेटा फीड किया जाता है पर उस result से आपको multiply करते हैं प्लस करते हैं माइनस करते हैं सब्स्ट्राइक करते तब जाके आपका एक result निकल के आता है तो हमने क्या देखा हमने देखा कि इस डेटा से इस डेटा से क्या बनता है information बनती और collection of information यानि बहुत सारी information के क्या बनती है आपकी knowledge और knowledge से व्यक्ति बनता है wisdom विस्टम यानि विद्वान तो यहाँ data से many of data जो के row है row factor and figure उससे आपका information बना information से knowledge knowledge से आपका wisdom तेम exact इसी तरह का same pattern पटवारी में वो पूछ चुका है आपसे पहला job का exam हो वो पूछ चुका है जहां तक वो आया है वो है अभी तक यह इस area तक वो आ चुका है अब आपका बस्ता ही यह पार तो सम्दावना है कि पूछा जा सकता है basic पार्ट है जब बात वो fundamental की कर रहा है तो बिलकुल यह फंडमेंटल ही है बहुत basic पार्ट है डेटा है आपके पास उसका इंफोर्मेशन बनाओ फिर नॉलइज बना और विजनम बनाओ यह विद्वान बनाओ इसी तरह एक पार्ट और जो चलता है यहां वह आपका बिलकुल basic क्या computer आपका first output लेता है आप उसे process करते हैं उसका output देते हैं और finally आप उसे क्या करते हैं इस्टोर भी कर देते हैं क्या करते हैं तो यह sequence भी आप से पूछता है यह sequence आप से पूछ लेता है आपसे बहुत बार क्या कर लेता है कि सिंपल सा कि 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 निम्न शब्दों को कि उचित करम में जवाई यह अब कुछ नहीं करना है सिंपल से यह इंपूट उठाके इसने अलग दे दिया आउट्पूट उठाके आपसे अलग दे दिया प्रोसेस अलग कर दिया आउट्पूट अलग कर दिया और इस टूर जो है वह अलग करती है अब यही हो गए आपके ऑप्शन क्या होगए यही होगए आपका ऑप्शन अब इसी अ भी सीडी भी से बताओ आपको क्या जाका ही आउट्व thought क्या आपको पता है थाँसर पता है पता वो इनफर इससे पढ़ने से फेले अपको यह चीज़ नहीं पता थी तो क्या इसका आंसर देने में समर्द थे और अगर ऐसा question दिखे जाए तो फिर हम क्या करें exam में इस तरह क्या है हमने computer के बहुत कुछ बढ़ा है हम जानते हैं कि CPU क्या है हम जानते हैं कि RAM क्या हम जानते हैं सब कुछ पर हम basic नहीं जानेंगे तो हमारे लिए आगे क्योंकि वह basic भी तो पूछेगा वह व्यक्ति जो आया है सिर्फ exam देने के लिए सिर्फ और सिर्फ exam देने के लिए वह तो सब कुछ पढ़के आएगा exception है बहुत सारे ऐसे भी दोस्तों मित्रगन जाएंगे जो सिर्फ देख के आएंगे कि वहां पर कैसा क्या है महौल चलो गूंग के आते हैं बस में तो उनके लिए तो ठीक है जैसा चल रहा है वैसा चल रहा है पर हमें क्योंकि exam करेक करना है तो हमको इस चीजर बढ़ने प झाल चल रहा है झाल नहा है जाल पर किता करें। एक यहां तक आपको लिखना है अब यहां से आप सिंपल साथ डाइगराम बना लूँ बस अू लिख लिख लिया हो तो आप मत लिखना और नहीं लिखाओ तो लिख लिख लिए लोग यहां नहीं आए उनको यहां का पता नहीं है अपने को अच्छी बात है कि अपने को पता है कि पूरी हरार्की क्या है आपको इस चीज का ध्यान रखना है चलिए, यह बात तो हमने कर ली इस चीज़ की, इसमें एक और हरार्की ही आप लिख लो, ताकि क्या है कि चीज़ें यही की यही रह जाए लिए, इसमें चेंज नहीं होगा, यह सिक्वेंस जरूर ध्यान रखना आपना, यह सिक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, सिक्वें यहाई है यहां पर आपका इंपूट प्रोसेस आउपुट और इस्टोर देखें यह जो प्रोसेस है न आउपुट और स्टोर यह डिपेंड करता है यूजर के पॉमेट ये तो वैसे डिफॉल्ट ही है आपको अगर एक्जाम में ऐसा पूछाएगा न तो आपको यही करना है वहाँ स पस यह जो sequence से इसी sequence में चलाना, पर otherwise भी आपका जो data है, आपका जो यह function है, यह function कभी-कभी बदल भी जाता है, कैसे बदल जाता है, हम process input देते हैं, process करता है, output आता है, अब यह जो output है, या तो आप इसे final save कर लो, अगर आपने output लेने से पहले save कर लिया, तो पहले store हो जाएगा, और store हो गया, तो उसके बाद आप output ले सकते हो, जनरल ही अगर आप देखें, एक word की file है, आपको resume मना था, resume में आपने input लिया उससे, resume type किया, process कर लिया, resume बन किया, अगर आप पहले resume सेव कर लोगे, तो वो store हो जाएगा, और बाद में उसका print निगा लोगे तो output चला जाएगा, पर sequence क्या कर रहा है, sequence तो वह यह बता रहा है कि output है, यानि कि आपने पहले दे दिया है print, उसके बाद आप store कर रहा हो, तो यह जो position है, यह position user की चल जाएगा, पर अगर exam में पूछा जाए, तो sequence यही रहा है, चला है, चलो, next देखते हैं, आगे की तरफ यह होगे knowledge आपका, अब, यह आपका simple question हो जाता है, अब जो हम बात कर रहे है, simple सी, जैसे कि हमने बात की थी, input चल रहा है आपका, input, यहां मैं हमने एक चीज़ देखी कि input जो है, वो data information और यह सारी चीज़े collect कर रहा है, हाणा, input बढ़ने से पर एक और चीज़ हम देख लेते हैं, क्या है, input तो पड़ी रहे हैं, पर क्यूंकि यह चीज़ दोनों में आ जाती है commonly, इसलिए हम इससे देख लेते हैं, और simple सी एक ही चीज़ है, इसके बार में ज्यादा कु देख लेते हैं, तो बात कर रहते हैं, पेरिफरल डिवैसिस की, पेरिफरल डिवैसिस क्या है, इसमें बहुत छोटा एक ही concept है, इससे दा कुछ भी नहीं है, वे सारी चीज़े, वे सारी डिवैसिस, जो एक्स्टरनली बाहर से, यानि कि, इस USB से, आप बाहर से अंदर प्लग इन कर रहे हैं, और यूज कर रहे हैं, वो सारी पेरिफरल डि पेरिफरल डिवैसिस क्या है, यहां पर बाहर से, जो भी जिख की जाती है, वो सारी इन्पुट और डिवैसिस पेरिफरल डिवैसिस कलाएं ऑस इसमें पेरिफरल में भी होती, एक इंटरनल या एक्स्टरनली, जो अंदर खुद ही चलती देती हैं जैसे के RAM और ROM वो इंट तो निकलती है, अब चिप निकलती है, यानि कि फिजिकल पार्ट तो है वो, पर वो एक इंटर्नल ही पार्ट चल रहा है, तो इसमें होते हैं, दो सिर्फ इंटर्नल और एक्स्टर्नल इंटर्नल और एक्स्टर्नल और हम जो बात कर रहे हैं, किसकी क्सटर्नल झाल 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 इंपुट आउटपुट दोनों तरकी डिवाइसे आती हैं चला आगे? लिख लिए अपने? चले आगे चलते हैं यह बात कर लिए हमने पेरिफेरल की और बात कर लिए हमने इंपुट दिवाइसे की अब इंपुट दिवाइसे कौन-कौन सी है एक बड़ देख लें किती इंपुट दिवाइसे की नाम बता सकते हैं? इंपुट इंपुट दिवाइसे चली देख लें मेजर दिवाइसे की बूर्ड से इकन्ड आपका आपका था वोओस तुछ पैड, जोस्तिक, टॉच स्क्रीन, और कौन कौन सी आती है आपकी, लाइट पैन, स्टाइलर्स, बिल्कुल हैं, कैसे हैं, अभी देखते हैं। जोस्तिक से आप टेकन थरे गेम खेलते थे, टेकन थरे गेम खेलाएं न आपने। पैस्टू से खेला है, तो पैस्टू में भी जब आप कंसोल यूज करते हो, तो कंसोल में दो हैंड ग्रिडेड होता हैं। जोस्तिक की तरही काम करते हो, वो ना इंपूट। चली तो आपका। आपन तो इंपूट की बात कर रहे हैं। आप यहां से कुछ चीज अंदर डाल रहे हैं। जो कंसोल है जो अभी यूज करते हैं। कंसोल जो आप यूज करते हैं तो उसमें आप उसका जो वायर है वो कहीं अटेज करते हैं। अटेज करते हैं। तब वो कंसोल चलता है। क्या हो अगर आप वायर अटेश ही ने करो और आप चाहो कि कंसोल यूज हो, हो सकता है। वाइलेस वो तुहो सब्सक्राइब उसमें भी आपको USB लगानी पड़ीगी पीछे प्रांस्मिटर लगाना पड़ेगा तब जागे उसका कनेक्शन होगा फिर आप उसका अगर ट्रांस्मिटर ना लगाओ तो नहीं उसकता पर ट्रांस्मिटर लगा दिया और अब आप जो वर्किंग कर रहे हो अब जैसे जैसे आप उसमें कर रहे हो ऐसे वैसे गेम जो आपका आगे बट रहा है ले कर रहा है तो आप कुछ कर रहे हो तब आगे बट रहा है तो सेम टाइम पे यहां इंपूट है और वहां आउट्वूट है डिस्प्ला सेम टाइम पे आप जो द जड़े आगे चलते हैं तेक है स्टैलेस हो गया आपका लाइक पैन हो गया टच स्क्रीन हो गया जोइस्टिक हो गया आपकी देखे इसमें एक चीज और जो है वह मेजर लें आपको देखने को मिलेगी जैसे कि एक प्वर्ण टी जॐ में ए के पॉंटिंगे इस्टिक स्वया इस्टिक नियुक्त पॉंटिंगे स्टिक इसे झाटली यह देखेगे चाहता हूं कि थोड़ा सा एक्सपीरियंस इसका ठीक हो जाए ताकि हमारे ओनलाइन वाले जो मित्रगण हैं उनको लिखने में कोई दिक्कत नहीं और आपको भी नहीं हुआ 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 है कि इतना सारा किस लिए सिर्फ एक व्यू एक्सपीरियंस के लिए कि व्यू जो है वो ठीक लगे और जो हमारे ओनलाइन वाले दोस्ते उनको भी थोड़ा देखने में सहीर है ठीक है वन टू टू त्री पॉर प्वाइव सेक्साने एट नाइन तैन अब यहां जो मैं बताना जाता हूं वो एक सिंपल सी चिज़ए वो यह है कि क्योंकि अधिक्न को अलगसं ही बढ़ना पड़एगा आपको टू से लेकर कि यहां तक को का तूसे यहां तक कर देता है या फिर यह संवज दीजिए आप Systems को यहां से लेकर इस portion के यहां तक यह जो जाएगी यह हो जाएगी आपकी Pointing Devices आपके syllabus में यह clear clear mention है ना Pointing Devices करके नाम बिल्कुल mention कर रखा हों से तो यह जो Pointing Devices है जाट में देखते रही हैं और इन कीबारे में देख लेते हैं चले यह लिग लेया आपने आगे सिलि हैं पशनल कीबरोड की चलितों पहले कीबॉर्ड यूठा लेते हैं साफ़ कीबोड कहां resistant 우리 चलिए थो कि लिए एक कि और जी हे बॉल यह है rather के यहlyus कीबोड तो पहले तो मैं आपको यहीं बता देता हूँ दा कि आपका जो व्यू है यहां से ठीक आएगा तो देखना सही है इसमें एक चीज पहली बात यह कि नॉमल जो कीबोड है आपका उसमें नमबर ओफ बटन से वो कितने होते हैं ऐवरेजवन एकसू चाथ कितने एकसू चाथ तो सर जो नॉमल है उसमें और इसमें क्या फर्क है एकसू चार से ज़ादा भी हो सकते हैं किया हमने का बिलकूल हो सकता है कितने हो सकते हैं सहर। देखिए इसमें 101 से लेके 108 तक हो सकते हैं टाइपस ऑफ डिपेंडेंसी है कि आपका जो कीबोर्ड है वो किस तरगा है क्योंकि आजकल गेमिंग कंसोल में भी कीबोर्ड यूज़ आते हैं शॉटकट कीज भी आती है आपने देखा होगा यहां सैड में भी आते हैं बटन्स आते हैं उसकी वज़ लुज़ते हैं आपके तो माकसिमुम कितमी हो वह पती 108 और मिनिम्म हो सकता 101 जीक यह तो हमने बात कि इसकी अब जो यह बना है कीबोर्ड कीबोर्ड जो कहिनका इंस्पार्ड है वो टाइप राइटर की फ्रू है मतलब पहले टाइप राइटर हमने देखा और टाइप राइटर होने के बाद टाइप राइटर होने के बाद हमने देखा कि कीबोर्ड जो है वो इजाज हुआ कीबोर्ड और टाइप राइटर में बेसिक फर्क क्या आप जानते हैं पेपर प्रिंट करता है और उसमें आप संभावना बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आपका एक पेपर भी घलत हुआ एक पॉइंट भी घलत हुआ तो उससे आप बैक दा सकते हैं यहां संभावना है तो यह उसका अप्ग्रेड रिपर्ण सब्सक्राइब 1858 में एक साइंटिस्ट हुए इन्होंने बनाया इसे मतलब यह जो आवदार्णा है यह इनकी दिये कि यह काम करना भर्षम है ऐसे चीज़ बदाएंगे जो इस तरह से टाइप करेंगे शुरू से यह फेस ऐसा नहीं था क्योंकि यह जो आप पेस देख रहे हैं जिसमें आपको दे रखा है कुछ इस तरह का व्यूव जहां जहां आपकी यह की अलग-अलग है यह पहले ऐसा नहीं हुआ करता है क्या देखने में लगता कि ABCD तो है तो सर इसको ऐसे क्यों टाइप कर देते हैं अगर बच रहे हैं अक्षर क्योंकि यहां पर थी राइन थी यह एंपर आ रहे है तो अपके लगवग लगवग कुछ जाए जी यह जाते और बाकी के के नीचे कहीं आपके font की size भी है, आपके जो keyboard है, उसकी size भी है, keyboard भी दिखता आपको, q, w, e, r, t, y, quattry, यह दिखता है, एक quattry दिखता है, जिसमें लिखा है आपका, q, w, e, r, t, y, एक size आपका यह चलता है, जो हम कहता है, keyboard layout, दूसरा layout चलता है, a, z, e, r, t, y, यानि कि यह जो a, z है, वो इसकी जगें यूज़ो के, आपका पूरा की दिखता है, तो दूतर का layout है, जो आप use कर सकते है, और भी layout है, पर generally आज purpose में यही चलते हैं, आज कल के time पर यही चलते हैं, हमने layout देखे, अब चल को देख लते हैं, ताकि layout जो आप है, बीच में, डिस ना करें, चले, जह को, इसकी साथ हिए, चले है, क्या करें, क्या करें, क्या करें, इससे कुछ नहीं करेंगे, हम इससे सुत लेटाच साए, चले, प्याने दिखे, बागे का जो work हम इससे कρα देखे, चले, थोड़े, ज जल्दी जल्दी में हम इस चीज़ को देख लेते हैं, F1 से लेके, F12 तक यह कौन सी की हो गई आपकी, चीक है, यह हो गई आपकी, function की, चीक, अब यहाँ पर आपका, यह जो pad है, यह क्या कहलता है आपका, Numeric Pads, चीक, यह जो आपकी value है, तोड़ा color चेंज करने हैं, यह जो value है, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं, Numeric Keys, यह function क्यों होगी, यह Numeric Key होगी आपकी, यह आपकी quad tree होगी, यह आपका, यह Azure tree होगी, अब यहाँ आपकी Numeric Pad हो गया, क्या रह जाता है, कहां लिखे हैं, एक कांप करते हैं, यहां लिखते हैं, Toggle Keys, कौन कोन से होती है Toggle Keys, देखिए, Toggle Keys का मतलब क्या है, वे सारी की, जो और on या off पर काम करती है, आपने on की, तो चालू हो जाएगी, working आप यूज़ कर सकते हैं, बंद कर देंगे बात कता, यानि कि, यह जो आपका Number Lock है, जब तक यह Toggle किये हैं, क्यूंकि जब तक आप Number Lock on नहीं करते हैं, यहां पर light जो on है, वो on नहीं हो जाती, तब तक आप Number Pad यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो यह आपकी एक तरह से, क्या हो गई? एक तो हागया आपका, Number Lock, दूसरा आपका हो गया, बिल्कुल है, Scroll Lock, और तीसरा हो गया आपका, Caps Lock, तो यह तीन तरह की कौन सी हो गया आपकी? Toggle की हो गया, अब तरह Number Lock तो आप बता दिया है, Scroll Lock का बता दो, Scroll Lock में यह होता है, जब आप Word, Excel या PowerPoint में कोई फाइल बना के रखे हैं, आप चाहता है कि आपकी मौझूदगी बिना, जब आप मौझूद नहीं हो, तो उस फाइल को अगर कोई Open भी कर लाया है, जैसे कर लिया, उसने Open की हाँ हो गई है, तो आप अगर उसमें Scroll Lock कर देंगे तो वो फाइल जो है, मौझ नहीं होगी, यानि फाइल का Scroll Up और Scroll Down होना, बंद हो जाएगा, वो लॉक हो जाएगा, उस कंडिशन में आप एक तरह का Safety Purpose है, आपने यूज किया, तो वापस जब आप Num Lock On करेंगे, क्योंकि Off है, तब ही नहीं हो रहा है, जैसे On करेंगे, तब Num Lock जो है, या Scroll Lock जो है, वो स्टार्ट हो जाएगा, तो वो आपका काम हाता है, Scroll Lock वहाँ, जहाँ वर्ड-Excel PowerPoint में कोई PPPT या वर्ड-Excel PowerPoint में कोई Word फाइल या Excel फाइल, Bookmark है, वो यूज कर रहा है, या Presentation यूज कर रहा है, तो उसे Lock करने में ताम होता है, तीसरा हम देखते है, Caps Lock, सभी को, सिर्व आप बता, यह जो Call है, यह रही आपकी Key, यह हो गए आपकी, Sorry, यह Num Lock, यह आपकी, Scroll Lock की, और यह आपकी Caps Lock, जो कि हम यहाँ से लेके आते हैं, और इसके बाद तो हम को यहीं लाने पड़ेगी, यह आपकी Caps Lock की, तो तीन Key हो गए आपकी बोड़त चलिए, यह बात कर ली है, हमने Toggle Key की, Numeric Key की, और यह functions की, आपकी हो गई, नमरे Pad, अब आते हैं, Alphabetic Key, क्या है, कि सर, यह जो अभी आपने बनाया है, मैंने का कौन सा बनाया, अरे सर, अभी तो आपने बनाया, मैंने का क्या बनाया, बताओ तो सही, बोले कि यह वाला ज मैंने का बहुत बढ़िया है, तो आपने कहा की, Alphabetic Key क्या हो गया, आपका यह वाला एरिया हो गया, चिक है, तो Alphabetic Key हो गया, Numeric Key हो गया, Numeric Key हो गया, Function Key हो गया, Toggle Key हो गया, अब क्या रह जाता है, अब रह जाता आपका Special Purpose की, जियां से दिख्किए, इसमें कुछ र रहत हो गया, मैंने का क्या क्या रह गया, अब तो Shift रह गया, Control रह गया, यह आपकी Insert हो गया, यह सब रह गया, मैंने का बिल्कुल बताएंगे आपको, तो यहां पर एक तो हो गया, आपके Alphabetic Key, एक आजाती है आपकी, Modifier Key, क्या आजाती है, अब देखिए जगे भी नहीं कहीं लिख ले है, यहां लिख लेते है, Modifier Key, तो Modifier Key में आपकी Conference ही आजाएगी, इसमें आप लिख लीजिए, Alt, Control, Alt, Shift, यह आपकी Modifier की आजए, मतलब, Modifier का मतलब है, कि इसके साथ ही, इसको यूज़ करना है, तो किसी के साथ ही यूज़ कर सकते हैं, आप सिफ Alt दबाएंगे, उससे कुछ नहीं हुआ, आप सिफ Ctrl दबाएंगे, उससे भी कुछ नहीं हुआ, आप सिफ Shift दबाएंगे, तो आप direct My Computer में चल जाएंगे, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपने Alt प्लस टैब दबाएंगे, तो सारी की सारी जो Windows खुली हुई है, जो प्रोग्राम खुले हुआ है, वो आपको दिख जाएंगे, उसी तरह अगर Ctrl प्लस A कर दिया, तो जितना भी format तो वो Capital हो जाएगी, यह तीन ही की, सिर्फ तीन यही लिख लिए, ठीक है, मॉडिफायर में कहीने के उससे जगा दिया जा सकता है, पर 100% जैसे बुक में जैसा आ रहा है आरे समस्थी जो पूछता है उसमें वो उसको मान नहीं रहा है, तो अगर मैं लिखवा भी दूँ, हो भी सकता है, पर वो मानेगा नहीं, तो वहां कहीं नहीं आपको गलत नौलज पास करना हो गया, वो मैं नहीं करना, तो बॉड़िफायर की हो गई, अब क्या रह जाती है, स्पेशल परपस की रह जाती है, चली स्पेशल परपस की आगे देख लेते हैं, कौन कौन सी है, यहां आप नंबर मिल्टिप्ला होती है, मतलल स्ट्टाफ्री होती है और यह स्लेआश होता है आपका, प्लस अंटर होता है, ठीक है, और यह different होता है आपका,acka full stop जिने हम कहता है, तो 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, यह कौन सी रह जो है? बिलकुल नंबर जो पैजए, ढिलकुल है Collegepción नूमलो of while, बिलक का 70 की यानि की नुमेरिक पैड का हो गया यह पूछा हुआ कोश्चन है ना कि नंबर पैड में टोटल कित्री की होती तो आपको याद रहना चाहिए कि 70 की होती है आपको फंक्शन की में पता होना चाहिए कि 12 होती है अलफावेटिक में कुछ याद रखने की जोरत नी क्यों और हो हो और है एक ग्रगिहां एक और चीज क्या बदों मॉडिफार नहीं इसे कहते हैं फ्लोटन द्रौन की कोई कोई कrator की भी कहते है कि क değ हमने कहां इसको इसको सॉ क्ण रखें गहां चलिए आगल सपेशल कॉर्प़र्स की समें क्या यत tyre गईंई धिक और सी रह गई हमने हमने कहा सर इंसे रहे गई और यह जो सारे है का गल्य का प्रेंट do यह छीज ने नौट कि वह जज़िए निखते हैं थीएं का थीक है लिफ्ट दू रहा गई जैन। शेट हो गया, आपका अल्ट हो गया, यहां सारा यह चीज अप्रेट है, तो चली देख लेते हैं, क्या है, इंसर्ट, डिलेट, ओम, पेज़ अप, पेज़ डाउन, पेज़ डाउन, यहां देख लेते हैं, इसको भी पूरा देखिते हैं, जो हमरे अन्मारे दोस्तों कहेंगे, सर आप एतना शॉर्ट कट तो मत लिखो जरा, इंसर्ट, डिलेट, होम, पेज़ डाउन, ठीक है, और कौन साथ है आपका टैब, यह क्यों होगी आपकी स्पेशल परपस की, क्या होगी आपकी, स्पेशल परपस की, यह है, प्रिंटे स्क्रेंट बपाॉज, देखे यह भी ले सकता हैं पर इसे इसे मैं आइकान लिखूं इसे देखे, तो यह आपकी special purpose की होगी अब एक और जो आती है क्या आती है Nevigation Keys क्या होती निविगेशन के समस्कार आपको नहीं पता ही क्या नेविगेशन की हुद देखा त्यूं कि यह आपका Navigation Key कि यह चले है तो हमने का यह जो है यह हो गए आपकी स्पेशल नेविगेशन की यहां आ जाती है आपकी और इसे ही हम क्या कहते हैं कंट्रोल की भी कहते हैं है अरे सहाब क्यों गलत गलत लिख ले रहे हूं ऐसा तुमत करूँ कि क्या कर दिया सर आपने सर कुछ नहीं किया मैंने यहां कंट्रोल कर दिया क्या लिखना था कॉंबिनेशन क्या आया कॉंबिनेशन अच्छा भी लग रहा है ना तो यह नेविगेशन की यहां कंट्रोल की यह यह आपके इस तरह के पॉर्शन आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि आपको कीबोड पर दिख जाएंगे जल्दी से एक बाद उतार लिजिए आगे बड़े हम ठीक है चलिए ऑन्लाइन वाले आप कुछ मत कीजिए आप सिर्फ आजे चलते हैं कीबोड के बारे ममने बात कर ली अब चौटी सिफ्द्रीं देख लेते है कि कीबोर्ड जो है वो देघ क्या करते है एक हमने का कीबोर्ड में जो है आप इंस धिक आप देदेगा से से कू लोँ च्हों फडिंक भाप टीक है यह data जो है input ने लिया इन पुठमने लाव भी आ आप लहाओ नहाप पर मन्भावोटों कौन बैठा है है इञ आपने दिया इसको क्या कि दे दिया आपने दिया इसको नंबर आपने देदे इसको image आपने देदे इसको alphabets आपने देदे वीडियो audio मतलब total multi video आपने दे दिया अब ये तो input device कर दिया आपने जो CPU लेगा वो थोड़ी समझेगा कि आपने number दिया है image दिया है या फिर alphabet उसके पास क्या जाएगा सब उसके पास तो जाएगा 0 & 1 तो यह यहाँ जो data आपने इस सारा दिया है इसको कि इसके तो यहाँ जाए यह 01 में करने काम करता है input device input device में भी कौम करता है sir input device में एक encoder लगा होता है क्या लगा होता है encoder यह encoder काम करता है इस data को machine language में बदलने का मतलब यह जो पूरा डीटा आपने दे दिया है इसमें सब कुछ आपने भर रख आ है पूरी डिस्क भर रखी ए इसको प्रोसेस करने की काम कून करेगा इंपूड करेगा कि पहिया इक काम पर इंकोडर यह जो लोग आ रहे है न इनको एक लाइन में चाद कर दें ठीक है sir कर देता हूं किस मैं एक काम कर zero one बना दे ठीक है zero one बना दी और cpu दे लिए ठीक है तो major आप क्या इसका जो keyboard का काम क्या है या फिर input device का काम क्या है ये हम हम झाल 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 तो यह convert करके उसको देता है और यह आगे प्रोसेस करवाता है चलिए आगे चलते हैं तो अभी तक हमने keyboard के बारें क्या क्या चीज देख ली देखिए यह आपका इंफू डिवाईशन है यही थोड़ा बड़ा कि बागी जो है बागी सारे आपके छुट छुट हैं जल्दी से हो जाएंगे कोई दिकत नहीं आती है इसमें एक चीज आती है आपकी लॉंगेस्ट की ऑफ कीबोर्ड कौनसी है इस पेस बार इस पेस बार जो है वह आपकी लॉंगेस्ट की ऑफ कीबोर्ड है लेके ना मैं यह वाली तो यह वाली जो है वह स्पेस की है अपकी इस पेस बार देते हैं हम चलिए क्बिए्श क्वांजनन मैं यह संसे लॉर करेंड़र सोख फे यह यह वह क्वांducनी कीबोर्ड थे लॉक्त क्वांजनने ज latome र lambda कौन से होगी बिल्कुल बैक इस्पेस जो है वो आपकी बैक स्पेस इस पेस इस सारी स्पेशल परपल्स की है आपकी आपकी थो हमने स्पेशल परपल्स की में भी देखा इसको और यहां पर भी हमने देखा क्यों क्यों क्यूंकि ये आपका दो कॉश्शन बहुत major पूछा जाए आपकी ज़्यादार अगर कोशन पूछे रहता है इसमें एक और बैक्सेस का जो कोशन आता है वो क्या आता है देखें बहुत अच्छा कोशन नंता है इसी लेंग्वेज में आता है क्या आता है किस कुण जी के माध्यम से डेटा डाएं से बाई की दिशा ने हटाया जाता है अब बताएए कि इस तरह का कोशन आता है जब आपके कम्पिटर के कोशन में दिशदी की कोशन पूछलना leven करते हैं है तर आप फ़र्स पायदान पर है और वहीं से रिमूओ करना है यानि कि लाइन जो है वह आपकी लेफ्ट टू राइट आईगी राइट टू लेफ्ट आईगी आप नहीं अट रहे आप जैसे कि आपका जो कड़ सर है वह यहीं खड़ा है अब जो आप डिलेट कर रहे हैं वह यहां से यह जो data है तरहाएग और यहां से delete हो भर है उस key को क्या कहते हैं क्या उसके लिए deli-GS तो ऐसे आगे तो जैसे आप single time दबाते हैं तो एक आपका letter है वो कम हो जाता है यानि कि delete हो जाता है multi time दवाएंगे तो आपका cursor तो यहीं रहेगा पर यह सारी जो लाहिने वो आगे की तरफ बढ़ेगी और सारा data जो आपका erase हो जाएगा ठीक है तो यहां आपको ध्यान रखने वाली बात बस यह थी आपको यह चीज को ध्यान रखनी है ठीक है और अगर आपका और अगर आपका इसमें कोई और चीज आपको देखता है तो आप इस की के माध्यम से आप बता सकते हैं की में आप बताए सकते हैं कि हाँ चीज से की में यह रह गई है और आप देखीगा आगे चलते हैं एक जो इसमें बताई जाती है आपको ये चीज देखने को बहुत कम मिलती है या फिर आप जब देखते हैं तो आप इसे इग्नोर कर देते हैं और वो चीज़ है क्या होता है सब्केशल करें जब आपकिसी की को प्रेस करकर रख देते हैं तो फॉंट जो हैं बार बार एक साथ सारे स्टार्ट होगी जिसे कोई बिंग आप अलफाबेटिक हैं कंप्डिर में अलफाबेटिक न्यूमेरी कोई बीग प्रेस रह जाती है आपने जो की दबई वो दबी रह गई एक साथ जिसे चपना स्टार्ट हो जाते हैं ऐसा देखा है न अपना कई बार एसे पूरा को पूरा मतलब यह आपका मल्टी टाइम भर जाएगा अब इस तरह की जो समस्या है उस समस्य को क्या कहते हैं दोस्तों यह जो समस्या है जिससे आप जूंज रहें इसी समस्या को आपका कहते हैं टाइपमेटिक है यही होता है आपका टाइप्मेटिक तो सर इससे निजास पाने का कुछ उपाए भी तो पता ही है देखिए बता देते हैं देखिए टाइप्मेटिक जो है वो 0.5 सेकंड कितना 0.5 से ज़्यादा अगर आप दबा के रखते हैं तो यह हो जाता है और 0.5 सेकंड में यह 10 वर्ड्स प्रतिस सेकंड प्रिंट कर देता है 10 वर्ड्स प्रतिस सेकंड प्रेस कर देता है मतलब कि 5 में कितना हो गए कर देगा है ना आप बात कर रहे हैं पांच वर्ड आपके सेकंड आदे हैं हाफ सेकंड में कर देगा मतलब नैनो सेकंड हो गया calculation बड़ी tough है, नीचे तक जाएगी, तो typematic आपका यहां काम करता है, आपको बस यहां simple से यह समझना है, typematic जो है, वो खिसे कहते हैं, और वो क्या काम करता है, यहां इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है, typematic में यहां यही चीज चलेगी, यहां कुछ नहीं है, यहां आपका completely keyboard खतम होता है, keyboard यहां से कुछ नहीं है, आप keyboard में एक basic चीज़े बढ़ जाती है, वो छोटी सी चीज़े है, जो कि आप जानते हैं, इसलिए मैं यहां आपको बता कि आपका time waste नहीं करूंगा, वो है, एक तो होता है आपका optical keyboard, जो कि हम द क्या होता है, एक होता है आपका wireless, और तीसरा आज कर आने लग गया है, वो है virtual, कैसे आएगा सर virtual को, यह देख लो, कोई दूर वाली बात ही नहीं है, यह जो keyboard, यह keyboard है आपका, virtual है, यहां पर जो मुझे type करना है, है तो physically नहीं है, पर फिर भी मैं soft copy मैं से type कर सकता हूं, तो यही आपके keyboard, तीन टाइप है आपके, Escape की आपकी special purpose में है, है ना, special purpose में लिखा रहे के नहीं है, रहे गए है क्या, Escape, अरे बाबाबा, यहां तो दो और रहे गई है आपकी, Backspace, और Space, ठीक है, यह सारे आपकी की जो है, special purpose की है, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, ठीक है, यह कम निट होगी, ठीक है, चलने आगे, चली, यहां एक छोटी सी लाइन और आप लिख लीजिए का, क्या लिखना है, दिखिए, Keyboard, Character, user interface, क्या है, रेक्सार, user interface, पर आधारी थे तो कीबोर्ड जो है वो किस पर आधारी थे कीबोर्ड आधारी थे आपका character-based user interface चलिए यह हो गया आपका खतम आगे चलते हैं अब आ जाता है आपका माउस का माउस के बारे में पहली ही जानकरी क्या मिलती है माउस के बारे में पहली जानकरी जो मिलती है यह पॉइंटिंग डिवाईस आपकी ठीक है और जी योई-बेस्डेश क्या है जी योई-बेस्डेश जाने की जाने की ग्राफिक उसर इंटरफेस जाने की जाने की जाने की ठीक है तो मेजर ली हमने यह देखा अब यह आपका इतना बड़ा एक बटन है स्क्रॉल बार है और एक ही बटन है देखे एक बटन यहां दूसरा बटन यहां और तीसरा जो हो जाता है वो है आपका यह स्क्रॉल बार यहां पर इसमें तीन चीज़े होती है मतलब कि हम क्या कह सकते हैं सामान्य तहार माउस में तीन बटन होते हैं आप कर दो कर दो का यह थी नवके बटन सोबते हैं अब यह जो माउस है कि यह क्या एक तरह का है आ हमने का नहीं सर्थ माउस तो एक तरह का तो नहीं है मॉस तो पहले भी क्राय करते हैं तो माउस जो है कि तीन प्रकार क्यों होते हैं मेकनिकल माउस अप्टिकल माउस और तीसरा कोडलेस यह हम क्या कहते हैं वायरलेस तीन देख लिए हमने मेकनिकल होता है और कॉडलेस होता है तो यह जो अप्टिकल है या फिर मेकनिकल है या फिर आपके कॉडलेस हैं यह किस तरह रखे हैं अच्छा जो अभी हम देख रहे हैं ये कौन सा है अप्टिकल पर इसमें तो कहीं बाइर दिखें ही रहा है अगर हम यहां पर connect करें तो यह अप्टिकल हो गया और अगर हम इसे हटा दें तो यह वायरलेस हो गया इतना ही फरक है इसमें और कुछ फरक है कोई ऐसा मूलभूत चीज जो बुनियादी हो इसका कि वाइरलेस में आपको एक ट्रांस्मेटर की जरूत होती जिसके थुरू वो कनेक्शन जो है वो रे की किर्णों का आदान प्रदान करके उसके उपर काम करता इसे अगर आपका वर्किंग करना चालू करते तो अब इसको आगे देख लेते हैं माउस में सबसे पहले करते हैं मैकेनिकल माउस देखा आप ना अब देखे, मेकेनिकल माउस होता है वह एक तरह का आपका इसी तरह का ही माउस है चाहां पे आपको इस तरह दे रखा है यह लेफ्ट यह राइट हो गया पर इसके नीचे एक तरह की बॉल होती है कि क्या खुल होथी.. इसके नीचा की तरगी.. बॉल होती है.. रबर की बॉल हो यहाँ पर.. कि वाकश में यह मांउस ही दीख रहा है न.. तो मजमाبة लगा होती है DAR यहां पे लगा होता है और इसी रवर की बॉल की अनुसार वो गूमता है और काम करता है आपका, इसी तरह का होता है मेकरिंगल मॉम्स अगर मिल जाए तो दिखा देते हैं आपको चलिए इस तरह के आपके एक इमेज होती है इसने तो बिलकुली अलग कर दिया है चलिए कोई बात नहीं दे दीजिए हमें भी अच्छा लगेगा आप दे देंगे तो इस तरह आपके एक बॉल होती है जिस बॉल में यह माउस जो आपका इजिक्ट होता है और बाके अधर जो आप देखेंगे इस तरह का एक बॉल रहता है अपका यहां आप देख सकते हैं एक कैप लगे होती कैप के अंदर बॉल होती हो इसकी तरह से सारा माजरा सुथा रहता है चलिए अपस आज़ते हैं हमारी बॉर्ड पे तो हमने देख लिया एक तरह तो मैकेनिकल माउस अब बात कर लगदे हैं जिससे हमने बात ठी कि जो की वयर होता है इसमें से तरए हो तरह तरह सकाूइस ne साम बात करते हैं wireless जिसमें transmitter लगा होता है इसकी minimum दूरी जो होती है वो लगवग 5-8 मिटर होती है यानि की 10 फिट के इसकी दूरी होती है उस तक ही आप यूज कर सकते हैं इसे जाद आप यूज नहीं कर सकते हैं यहां mouse आपका खतम होता है चलिए तो यहां mouse हमने देख लिया keyboard आपका खतम हो गया अब आगे की चीज़े हैं जैसे के pointy device में आपकी जो mouse वी ठीक है और others में हमने देख लिया keyboard ठीक यहां आपके आज की class एक बार रखते हैं ठीक बागी देखते हैं थोड़ी दिर बाद चलिए चलिए sab कर तूशआ हैं जैनला में आपके दो धेंग चलिए देखते हैं टूरह से वेड़ी रखते हैं आपके झाल झाल